हेलो दोस्तों गुड मोर्निंग जैस अभी अभी उठाऊं उठके फ्रेश हुआ हूँ अभी नाऊंगा और थोड़ी देर में ड्यूटी के लिए निकलूंगा मैं भी जम्मू में हूँ और आज मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज शाम को हम ट्रेन से मेरे गां मतलब टीबी हनुमानगड जा रहे हैं तो इस तोरान आपको मैं ट्रेन जर्नी दिखाऊंगा आज शाम को 9 बुजे हमारी ट्रेन है जो यहां से पठान को टमरत सर जलंदर फिरोजपूर होके उसके बाद में बठिंडा और फिर हनुमानगड पहुंचती है यह 14 गंटे की जर्नी है लेकिन नाइट जर्नी है तो इतना पता नहीं लगता इसलिए तब लोग बहुत ही एकसाइटेड होने वाला है क्योंकि आपको एक मीनी ट्रेन जर्नी देखने को मिलेगी नाइट की जो ट्रेन में सफर करना काफी लोगों को बहुत अच्छा लगता है उसी परगार मुझे भी ट्रेन में सफर करना बहुत अच्छा लगता है अभी बस नाते हैं त्यार होते हैं ड्यूटी पे जाते हैं और जल्दी 12 बज़ तक वापस आजाएंगे आज ट्रेन हलांकी 9 बज़े हैं लेकिन वैसे ही हम जब थोड़ा जल्दी आ जाएंगे ठीक है मिलते हैं इप बादे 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 से बादे से अगादे लेता है झाल झाल यहां पोस्ट से पैदल हम अपने रूम की हो जा रहे हैं और शाम को नो बजे की ट्रेन है बहुत ही एक्साइट गर के लिए हेलो फ्रेंड्स अब हम ड्यूटी करके वापस रूम पे आ गया है और हम पैकिंग वगरा कर रहे हैं पैकिंग करके जाने की त्यारी करेंगे अभी टाइम है एक गंटा ट्रेन निकलने के लिए ट्रेन यहीं से जमू तभी से स्टार्ट होती है तभी ऐसा कोई जल्दवाजी करेंगे का काम नहीं है कि ट्रेन यहीं से जानी है नो वजे चलनी है तो उसी साफ से 15 मिट पहले हम जाके ट्रेन में बेट जाते हैं अब यह हमारा बैग डन हो चुका है बैग पैक हो चुका है इतना हैवी बैग इसमें कपड़े वगरा है इतने दिन के दुल्वाल जाना भी है आपको सब बताऊंगा दीरे दीरे अब हम निकल रहे हैं रेल्वे स्टेशन की तरफ हमारी ट्रेन का टाइम लगब हो चुका है 15 मिनिट रहे हैं मेरे एक वाटर से रेल्वे स्टेशन धोड़ी धोड़ी पर है दो या तीन मिनिट लगते हैं शोटकर से तो चल और यह हमारी ट्रेन आगी है पलेट भराव नंबर तो पे जम्मू तवी रेल्वे स्टेशन सुबह के साथ बज़रे हैं और हम फिरोजबुर केंट पहुंच गए हैं पंजाब यहां अदे गंटे गाड़ी का स्टोप है इसके बाद में आगे बठीनडा के लिए फिर बठीनडा से इन्मानगड़ लुशन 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 क्सक् 상isson च्रिट क्सक्रेश कि यह ब हम पहुंच गयें बठिन्दा जंक्शन यहां से एन्र और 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 न्व डिविजन अलगलग होते हैं मतलब बॉर्डर कह सकते हो विकाने मेर साइड न्व डो मेर जोन विकाने मेर और इधर है साइड अन्र रोजबूर डिविजन यहां भी कम से कम 25 मिंट का स्टोप होगा इसके बाद में मंदी डबाली संगरिया फिर हनुमानगड जंक्शन यह हनुमानगड इंटर हो गया आउटर पे सुथीपुरा बाइपास कि अबड़र यहां लाद कि अबड़र पारे लाद लाद कि अबड़र कि अबड़र कि अगर पे आगे हैं इतनी थकान होगी थी पूछो में थोड़ा लेड काना गाया है अभी बस रेडी हुआ हूं और अब जा रहे हैं तोड़ी बाहर गूंबने थोड़ा देर दोस्तों से मिलेंगे और इंज्योय करेंगे कैसे लगी आपको मेरी ट्रेंज जरनी आपको पूरी अच्छी तरह से दिखानी पाया लेकिन जहां तक मैंने कोशिस की आपको दिखास कूं वहां तक मैंने आपको ट्रेंज जरनी मेरी दिखाई रूट के बारे मैं आपको बताया तो मिलते हैं अगले व्लोग में थैंक्यू झाल झाल झाल